Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हम देख रहे हैं LENSES from SSC class 10 Science 1 chapter number 7, जिसका देखेंगे Lecture 6। लास्ट लेक्चर रहेगा इस चैप्टर का। इसमें देखेंगे हम uses of concave lenses and uses of convex lenses. If you are new to channel, SUBSCRIBE करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखो, ये जो डॉल है इसको मैंने बहुत नजदीक रखा हुआ है तो ये मुझे बहुत बड़ी दिख रही है। अगर इसी डॉल को मैं दूर लेके जाता हूं तो ये डॉल मुझे बहुत छोटी सी दिखाई देती है। अब डॉल बड़ी या छोटी तो नहीं हो रही है, सिंपल सा फंडा है। ऑब्जेक्ट को नजदीक रखोगे तो बड़ा दिखेगा, दूर लेके जाओगे तो छोटा दिखेगा। लेकिन ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे भी एक छोटा सा कंसेप्ट है, समझते हैं। कंसेप्ट का नाम है apparent size of the object. Apparent size मतलब क्या? वो साइज जो आपको दिखती है, not the real size. What is apparent? Not the real size. जो साइज आपको दिखती है उसको हम अपेरेंट बोलते हैं। मतलब क्या बताता हूं, सुनो। ये मेरी आंख है, आंख के सामने रखी है एक बाटली, बाटली का नाम है पी क्यू, पी क्यू। अब ये जो बाटली है ना, ये आपकी आंख के साथ एक एंगल बनाएगी। इस एंगल को हम नाम देंगे अल्फा, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, angle alpha is subtended by the object P Q. Subtended मतलब क्या, मेड। सिंपल भाषा में बताता हूं, ऑब्जेक्ट पी क्यू आपकी आंख के साथ क्या एंगल बना रहा है, अल्फा बना रहा है, ठीक है। तो उसको हम बोलते हैं angle subtended by the object P Q. एकदम ठीक। अब मान लो कि इस ऑब्जेक्ट को, बाटली को मैं दूर लेके जाता हूं, लाइक दिस, यहां रखी है। अब इसको नाम देंगे P dash Q dash, and ये बाटली हमारी आंख के साथ अब एंगल बना रही है बीटा, ठीक है। अब आप सोच कर देख कर मुझे बताइए कौन सा एंगल बड़ा है, अल्फा बड़ा है कि बीटा बड़ा है? सिंपल दिख रहा है ना, अल्फा बड़ा है। तो हम बोलेंगे angle alpha is larger than angle beta subtended by the object P dash Q dash, ठीक है। सिंपल सी बात, अगर वो ऑब्जेक्ट आपके आंख के साथ बड़ा एंगल बनाता है तो ऑब्जेक्ट बड़ा दिखेगा, अगर वो ऑब्जेक्ट आपकी आंख के साथ छोटा एंगल बनाता है तो वो ऑब्जेक्ट छोटा दिखाई देगा। इतना सा फंडा है। तो फाइनल स्टेटमेंट क्या बोलने का, देखो, the apparent size of the object. What is apparent size? जो साइज आपको दिखती है। The apparent size of the object depends on the angle subtended by the object at the eye. Simple, object आपके आंख के साथ जितना बड़ा एंगल बनाएगा उतना बड़ा वो ऑब्जेक्ट दिखेगा। इतनी सी है बात, ठीक है।
चलिए थोड़ा आगे चलते हैं। तो बात करते हैं use of concave lens. Concave lens कहां पर यूज की जाती है? मेडिकल इंडस्ट्री में लेजर सर्जरीज की जाती है। इंटरनल ऑर्गन की सर्जरी हो गई, आंख की सर्जरी हो गई। हमने पढ़ा है मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया। अब ये दोनों बीमारी में कॉर्निया का कर्वेचर चेंज हो जाता है, है ना। तो लेजर से कॉर्निया के शेप को चेंज किया जाता है, इसको लेसिक सर्जरी बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर लेजर को फोकस करने के लिए काफी सारे लेंस यूज किए जाते हैं एंड उनमें से एक concave lens भी होती है, ठीक है। तो सबसे पहली बात, concave lens कहां पर यूज हो रही है? मेडिकल इक्विपमेंट में, लेजर्स में यूज की जा रही है सर्जरी के लिए, ठीक है। दूसरा बात, लेजर स्कैनर होते हैं, थ्री डी स्कैनर बोलते हैं, ऑब्जेक्ट को स्कैन करते हैं, तो उसमें भी लेजर को डाइवर्ज करने के लिए concave lens यूज की जाती है। एंड एक और बात, सीडी प्लेयर यूज होते थे, अब तो कोई यूज नहीं करता, बहुत कम लोग यूज करते हैं। तो इस सीडी प्लेयर में भी जो लेजर होती है ना, उस लेजर को डाइवर्ज करने के लिए concave lens का यूज किया जाएगा। तो ये तीन बातें याद रखेंगे, कहां कहां यूज हो रहा है, मेडिकल इक्विपमेंट में, स्कैनर में एंड सीडी प्लेयर में, लेजर में। फिर हमारे दरवाजे का जो पीप होल होता है ना, उसमें भी कौन सी लेंस यूज हो रही है? concave lens यूज हो रही है, सो that हमें एक वाइड एरिया, एक बड़ा एरिया दिखाई पड़े, ठीक है, peep hole of the door. And फिर ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है, स्पेक्टेकल्स। मायोपिया जो है, नियर साइटेडनेस, उसको करेक्ट करने के लिए क्या यूज किया जाता है? concave lens यूज की जाती है। फिर टॉर्च में भी concave lens यूज की जाती है। concave lens क्या है? डाइवर्जिंग लेंस है ना, लाइट की जो रेज है उनको वो डाइवर्ज करती है। तो टॉर्च के अंदर concave lens will be used to spread the light, जो लाइट बल्ब से निकल रही है उसको स्प्रेड करने के लिए concave lens को यहां पर यूज किया जाएगा, बराबर है। एंड आखिरी बात, बात करते हैं कैमरा की, फिर आ गया telescope एंड फिर आ गया microscope. अब इन तीनों में प्राइमरीली convex lens यूज की जाती है। प्राइमरी काम किसका है यहां पे? convex lens का काम है। लेकिन convex lens जो इमेज बनाती है वो थोड़ी डिस्टॉर्टेड हो सकती है, टेढ़ी मेढ़ी हो सकती है। तो उस फाइनल इमेज को करेक्ट करने के लिए इनके अंदर भी concave lens को यूज किया जाएगा, ठीक है। तो इन तीनों में दोनों LENSES हैं, कॉन्वेक्स तो है ही, लेकिन उसके साथ साथ concave भी यूज की जाती है। यहां तक बातें समझ गई? कूल। फिर वही बात, let us understand use of convex lens. Concave हो चुका तो कॉन्वेक्स को पकड़ते हैं एंड सबसे पहले पकड़ेंगे सिंपल microscope को। क्या होता है? कुछ नहीं होता है। मैग्नीफाइंग ग्लास आपने देखा है, आपने यूज किया हुआ है, तो वो जो मैग्नीफाइंग ग्लास है वो ऑब्जेक्ट को बड़ा करके दिखाता है, मैग्नीफाई करके दिखाता है, उसको ही हम क्या बोलते हैं? सिंपल microscope बोलते हैं।
Magnifying glass is equal to simple microscope. तो यहां क्या होने वाला है देखो, हमारे पास एक convex lens है with a small focal length, ठीक है। convex lens की फोकल लेंथ कैसी है, छोटी है, and it will produce a virtual erect and a magnified image of the object. Simple करके देखते हैं। बाय द वे ये रे डायग्राम हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, हमें आता है ये वाला। देखो object को कहां रखा है, फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर के बीच में, एंड इस object को नाम दे देंगे पी क्यू, बिकॉज दूसरा कुछ हमें आता नहीं है। अब सबसे पहली ray of light it will be parallel to the principal axis like this, and lens से पास होने के बाद ये वाली रे फोकस से पास होगी लाइक दिस, बराबर है ना। हमने तीन लॉ पढ़ रखे हैं image formation by a convex lens के, तो ये पहला लॉ है। फिर थर्ड लॉ क्या बोलता है, if the ray of light passes through optical centre it will pass without change in its direction like this. Cool. अब मुझे एक बात बताओ, ये दोनों रेज ऐसे जा रही हैं, डाइवर्ज हो रही हैं, मतलब ये आगे जाके कहीं पे इंटरसेक्ट नहीं होंगी। इंटरसेक्ट नहीं होंगी तो एक रियल इमेज बनेगी नहीं। ध्यान से सुनो, यहां पे रियल इमेज बनती नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इन दोनों रेज को पीछे की तरफ एक्सटेंड करेंगे लाइक दिस, देखो, एंड जहां पे ये दोनों रेज इंटरसेक्ट होते हुए दिखेंगी, एक्चुअली में इंटरसेक्ट नहीं हो रही है, हमें सिर्फ वो इंटरसेक्ट होते हुए दिख रही है, वहां पे बनेगी हमारी वर्चुअल इमेज लाइक दिस, ठीक है। वर्चुअल मतलब नकली इमेज। रियल इमेज कहां बनती है, लेंस के राइट में बनती है, लेंस के लेफ्ट में वर्चुअल इमेज। इरेक्ट है, इरेक्ट मतलब क्या भाई, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर है, ठीक है, and obviously it is magnified, बड़ी है। इसको नाम दे देंगे पी डैश क्यू डैश। बात खत्म हो गई। तो फाइनल आंसर लिख दो यहां पे, one can get a 20 times larger image of the object. 20 times magnified image हम बना सकते हैं यूजिंग अ सिंपल microscope. बात खत्म। तो इसको कहां यूज करना है, देखो, एक तो जो वॉच रिपेयर करते हैं ना, घड़ी रिपेयर करने वाले होते हैं, वो मैग्नीफाइंग ग्लास अपनी आंख पे लगा लेते हैं इस तरह से। एंड जो डायमंड्स को, रूबी को, सफायर को, प्रीशियस जेम्स, इनको जो स्टडी करते हैं, टेस्ट करते हैं, वो भी मैग्नीफाइंग ग्लास को अपनी आंख पर इस तरह से लगा के देखते हैं। Cool. And magnifying glass obviously किसी को आपको चटका मारना हो तो वहां तो यूज होती ही है, ठीक है। चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। ये जितने सारे छोटे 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 पार्टिकल्स दिख रहे हैं, ये क्या है, ये बैक्टीरिया है। एंड बैक्टीरिया इतना छोटा, इतना छोटा होता है कि उसको मैं मैग्नीफाइंग ग्लास से नहीं देख सकता। तो अगर मुझे बैक्टीरिया को ऑब्जर्व करना है तो मुझे क्या चाहिए, सिंपल microscope से काम नहीं होगा, मुझे लगेगा एक compound microscope, करेक्ट है। वैसे ही हमारे जो ब्लड के सेल्स होते हैं, ये जो छोटे पिंक पिंक जैसे दिख रहे हैं ना, ये रेड ब्लड सेल है। एंड जो पर्पल जैसा दिख रहा है वो क्या है, वो व्हाइट ब्लड सेल है। इनको भी देखने के लिए मुझे क्या चाहिए, I need a compound microscope. वैसे ही ये है हमारे स्किन के सेल, फिर ये है प्लांट के सेल। देखो प्लांट सेल में होती है सेल वॉल। अगर आप ये सेल को ध्यान से देखो तो इसका बाउंड्री साइड में देखना आपको थोड़ा मोटा सा सेल वॉल जैसा दिखेगा, दिख रहा है? एंड वैसे ही अगर मैं एक स्टेम को, स्टेम का एक पतला लेयर कट करके अगर मैं microscope में देखूं, compound microscope में, तो मुझे जाइलम एंड फ्लोएम भी दिखते हैं। तो ये सारी ब्यूटीफुल चीजें अगर मुझे देखनी है तो मुझे क्या चाहिए? I need a compound microscope. तो यहां पे क्या होने वाला है, यहां पे हम दो लेंस को यूज करेंगे। एक लेंस जो थोड़ी छोटी है और थोड़ी मोटी है, बोलो मेरे साथ, छोटी और मोटी, इसको बोलेंगे ऑब्जेक्टिव लेंस। एंड एक लेंस जो लंबी है और थोड़ी पतली है, लंबी और पतली, इसको बोलेंगे आईपीस लेंस। ठीक है, अब ये जो ऑब्जेक्टिव लेंस है ना, ध्यान से सुनना, इसका जो फोकल लेंथ होता है वो छोटा है, smaller focal length. What is focal length? The distance between optical centre and focus, ये हमने पढ़ा हुआ है, करेक्ट। एंड जो आईपीस है उसका फोकल लेंथ कैसा रहेगा? बड़ा रहेगा। ठीक है, एंड दूसरी बात, ऑब्जेक्टिव लेंस का डायामीटर छोटा है ना, छोटी है ना वो, तो it has a smaller cross section. Cross section मतलब डायमीटर। एंड वैसे ही आईपीस लेंस का डायमीटर बड़ा है, ये बड़ी है, तो it has a larger cross section. Simple याद रखने के लिए देखो, ऑब्जेक्टिव लेंस का सब छोटा है, क्या क्या छोटा है? फोकल लेंथ भी छोटा है एंड डायमीटर भी छोटा है, छोटा छोटा। एंड आईपीस का सब बड़ा है, क्या बड़ा है? फोकल लेंथ भी बड़ा है एंड डायमीटर भी बड़ा है, क्रॉस सेक्शन भी बड़ा है। कूल, ऑब्जेक्टिव छोटा छोटा, आईपीस बड़ा बड़ा, ये दो बातें याद रहेंगी। अच्छा, अब ये रहा हमारा microscope. इस microscope की जो ट्यूब होती है उस ट्यूब के अंदर ये दोनों लेंस इस तरह से फिट किए जाते हैं। तो सबसे नीचे रहेगी हमारी ऑब्जेक्टिव लेंस एंड ऊपर जहां से हम देखते हैं वहां क्या होती है? आईपीस लेंस होती है। ठीक है, हम आईपीस के ऊपर से देखने वाले हैं। कूल, अरेंजमेंट समझ में आ गया। तो अब इसका वर्किंग भी देख लेते हैं, इसका फंक्शनिंग भी देख लेते हैं। तो ये रही हमारी प्रिंसिपल एक्सिस एंड हमारी पहली लेंस ऑब्जेक्टिव लेंस, छोटी मोटी लेंस ये रही। बीच में रहेगा इसका ऑप्टिकल सेंटर एंड लेंस के दोनों बाजू में इसके दो फोकस होते हैं F1 F2, इस तरह से। इनको हम नाम देंगे FO। O मतलब क्या? ऑब्जेक्टिव लेंस का O, FO FO। Cool. अब हमारा जो object है वो फोकस के लेफ्ट में रखा हुआ है, इस तरह से दिख रहा है। अब स्टेप नंबर वन, हमें इसका इमेज बनाना है। चलो बनाते हैं। First ray of light parallel to principal axis after refraction passes through focus, ये हमें आता है रूल नंबर वन। एंड रूल थ्री क्या बोलता है? Ray of light passing through optical centre will pass without change in its direction. ठीक है ना, ये दोनों रेज जहां इंटरसेक्ट हो रही हैं वहां पर बनेगी इमेज इस तरह से। एंड ये इमेज कैसी है? रियल है, इन्वर्टेड है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे है and it is slightly magnified, थोड़ी सी बड़ी है।
कूल। स्टेप नंबर वन, हमने एक इमेज बनाई यूजिंग ऑब्जेक्टिव लेंस। अब मैं लेके आऊंगा मेरी पतली और बड़ी लेंस, आईपीस लेंस यहां पे रखा है। आईपीस लेंस के बीच में रहेगा इसका ऑप्टिकल सेंटर एंड आईपीस के भी दोनों साइड में रहेंगे इसके दो फोकस, जो रेड एंड येलो में दिख रहा है ना, वो क्या है, आईपीस के फोकस हैं। उनको हम नाम देंगे एफ ई, ई माने आईपीस, एफ ई एफ ई। एकदम क्लियर है, अरेंजमेंट समझ में आ गई। अब ध्यान से सुनना मैं क्या बता रहा हूं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये जो इमेज हमने बनाई है अभी अभी, this image will become the object for eyepiece. I repeat, ये जो इमेज है ये क्या बनेगी, ऑब्जेक्ट बनेगी फॉर आईपीस। मुझे एक बात बताओ, ये जो इमेज है वो फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर के बीच में है, हम्म, आईपीस के फोकस एंड ऑप्टिकल सेंटर के बीच में है। तो अब है, अब हमें इसको यूज करके एक नया इमेज बनाना है। सुनो, first ray of light parallel to principal axis like this, after refraction it will pass through focus, correct? And rule number three, second ray of light passing through optical centre will pass without change in direction, इस तरह से। अब मुझे एक बात बताओ, ये दोनों रेज डाइवर्ज हो रही है, इस तरह जा रही है, तो आगे जाके इंटरसेक्ट नहीं होंगी एंड रियल इमेज बनेगी नहीं। तो हम क्या करते हैं, हम इन दोनों रेज को पीछे की तरफ एक्सटेंड करेंगे इस तरह से, देखो, एंड ये दोनों रेज जहां पे इंटरसेक्ट होते हुए दिखेंगी वहां बनेगी एक बहुत बड़ी वर्चुअल इमेज। दिख रही है, इमेज वर्चुअल है, नकली है, लेकिन इन्वर्टेड है, प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे है, and it is highly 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 magnified, बहुत बड़ी इमेज है, समझ रहे हो। इस तरह से हमने दोनों लेंस को कंबाइन करके कॉम्बिनेशन से एक बहुत बड़ी वर्चुअल इमेज बनाई है। Compound microscope thousand times magnified image भी बना सकता है, उतने ज्यादा पावरफुल microscope भी आते हैं, थाउजेंड टाइम्स मैग्निफिकेशन, समझ रहे हो, कूल है। अब एक क्वेश्चन समझते हैं, देखो क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन ए क्या बोल रहा है, which type of device has the arrangement of lenses shown in the figure. ये फिगर हमने ऑलरेडी अभी बनाया, कौन सा डिवाइस होता है, आंसर लिख देंगे, compound microscope होता है। दूसरा, label the figure correctly. A क्या है, व्हाट इज ए, object है ना। बी क्या है, इमेज है। सी क्या है, ऑब्जेक्टिव लेंस है। एंड डी क्या है, आईपीस है। कूल, तो लिख देंगे A object, B image, C objective lens, D eyepiece, एकदम clear. And last question, suggest a way to increase the efficiency of this microscope.
मतलब इस microscope में हम एक क्लियर इमेज किस तरह बनाएंगे, एक एफिशिएंट क्लियर इमेज किस तरह बनाई जाएगी। अगर आपने microscope यूज किया है तो आपको पता होगा जो आईपीस होता है ऊपर का वो फिक्स्ड होता है, उसको हिला नहीं सकते। लेकिन जो ऑब्जेक्टिव लेंस होती है नीचे की, उसको हम ऊपर नीचे उसको मूव कर सकते हैं, उसको हम उसका फोकस चेंज कर सकते हैं, पता है ना। तो यहां पे करना क्या है, अगर मुझे एक क्लियर इमेज चाहिए तो मैं किसको एडजस्ट करूंगा, मैं ऑब्जेक्टिव लेंस को एडजस्ट करूंगा। तो देखो answer, by adjusting the objective lens the efficiency can be increased, एक क्लियर इमेज आपको मिलेगी। हाँ, ये बातें क्लियर हो गई, यहां तक microscope समझ गया। चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। छोटी छोटी चीजें बड़ी करके तो देख ली, अब मुझे दूर की चीजें देखनी है। तो मुझे क्या चाहिए, I will require a telescope. ये मार्स का, मंगल ग्रह का एक रियल इमेज है, taken from a telescope. Again a real image of Saturn taken from Hubble space telescope. एक काफी बड़ा सा telescope है जो स्पेस में रखा हुआ है, उससे लिया हुआ सैटर्न का फोटो है। वैसे ही ये क्या है भाई, गुरु Jupiter, taken from Hubble space telescope. And अभी रिसेंटली आपने सुना होगा, पढ़ा होगा, न्यूज में भी आया था, जुपिटर एंड सैटर्न बहुत नजदीक आ गए थे, ठीक है ना। तो देखो भाई सैटर्न एंड जुपिटर दिख रहे हैं, काफी नजदीक है। And again a image taken from a telescope. And एक आखिरी इमेज बताता हूं, this is the image of Andromeda galaxy. Andromeda galaxy, ये जो गैलेक्सी है ना, it is the closest galaxy to Milky Way, ठीक है, closest major galaxy to Milky Way. नजदीक तो नहीं है, कितनी दूर है बता देता हूं, 2.5 मिलियन लाइट ईयर्स अवे, उतना ज्यादा डिस्टेंस है हमारे बीच में। Real image of Andromeda. तो ये सारी ब्यूटीफुल चीजें अगर मुझे देखनी है तो मुझे क्या चाहिए, I will require a telescope. And telescope भी बनता है कितनी लेंस से, दो लेंस से। तो यहां पे ये जो पतली और लंबी है ये क्या है, हमारी ऑब्जेक्टिव लेंस है। एंड जो छोटी और मोटी लेंस है वो क्या है, आईपीस लेंस है। Microscope का एग्जैक्टली उल्टा करना है telescope में, ध्यान से सुनना, microscope का उल्टा करना है। यहां पे हमारा ऑब्जेक्टिव पतला है और बड़ा है, आईपीस छोटा है और मोटा है। तो हम क्या बोलेंगे, दो बातें, objective lens has a larger focal length, focal length बड़ी है, एंड आईपीस का फोकल लेंथ कैसा रहेगा, स्मॉल रहेगा, छोटा रहेगा। एंड दूसरी बात, ऑब्जेक्टिव लेंस का cross section, diameter larger cross section, and eyepiece का क्रॉस सेक्शन कैसा रहेगा, छोटा रहेगा, smaller cross section. Cool. Objective lens बड़ा बड़ा, सब कुछ बड़ा है, फोकल लेंथ भी बड़ा है, क्रॉस सेक्शन भी बड़ा है। आईपीस लेंस छोटा छोटा, फोकल लेंथ भी छोटा है, क्रॉस सेक्शन भी छोटा है। दो बातें याद रहेंगी, एकदम ठीक है। अब ये रहा हमारा Telescope एंड Telescope की जो ट्यूब होती है उस ट्यूब में ये दोनों लेंस इस तरह से अरेंज की जाएंगी। तो सबसे आगे जहां से लाइट अंदर आएगी वो क्या है, ऑब्जेक्टिव लेंस है, एंड जहां से हम देखेंगे वो क्या है, आई पीस लेंस है। कूल। अब इसकी वर्किंग देख लें, फंक्शनिंग देख लें। चलिए, तो मान लो कि ये है हमारी principal axis and principal axis के बराबर ऊपर अरेंज किया हुआ है मून को। मान लो कि मून है वहां पे एंड मून के ऊपर एक पॉइंट है एंड उस पॉइंट से एक रे ऑफ लाइट अर्थ पे आ रही है, मेरे Telescope के अंदर जाने वाली है, ठीक है। एंड उसी पॉइंट से एक और रे ऑफ लाइट इस तरह से मेरे Telescope की तरफ आ रही है। कूल। ये दोनों rays of light they will travel all the way, moon से अर्थ तक आएंगे, अर्थ के अंदर आएंगे, मेरे Telescope के अंदर जाने वाली है, बराबर है। तो अब देखो यहां पे हम हमारा Telescope बनाते हैं। तो सबसे पहले क्या रहेगा भाई, ऑब्जेक्टिव लेंस कैसी है, लंबी है और पतली है। इसके बीच में रहेगा इसका ऑप्टिकल सेंटर एंड इसके दोनों साइड में रहेगा इसका फोकस। देखो F1 F2, जिसको हम नाम देंगे FO, ऑब्जेक्टिव लेंस का O, FO। अब जो दो रेज मून से आ रही हैं, पहली वाली रे इमेजिन करो it is passing through the optical centre, तो it will pass without any change in the direction. ये हमने पढ़ा है रूल नंबर 3, इस तरह से। एंड जो सेकेंड रे है, मान लो कि वो रे ऑफ लाइट फोकस से पास होते हुए आ रही है इस तरह से। अब देखो ये दोनों रेज ऑफ लाइट बहुत दूर से आ रही है, तो अर्थ पे आते आते they will become almost parallel to each other. देखो पैरेलल दिख रही है, कूल। अब ये जो सेकंड वाली रे है जो फोकस से पास हो रही है, after refraction it will become parallel to the principal axis. Second rule हमने पढ़ा हुआ है। तो मुझे एक बात बताओ, जहां पे ये दोनों रेज इंटरसेक्ट हो रही हैं वहां पर एक मून का इमेज बन जाएगा, एक रियल इमेज, एक इन्वर्टेड इमेज मून का यहां पे बन रहा है, फोकस पे बन रहा है, करेक्ट है। स्टेप नंबर 1 कंप्लीट हो गया, हमने मून का एक रियल एंड इन्वर्टेड इमेज बनाया। अब क्या करना है, अब मैं यहां पे रखूंगा मेरा आई पीस जो छोटा और मोटा है, बीच में रहेगा उसका ऑप्टिकल सेंटर जो रेड एंड येलो दिख रहा है। अब ध्यान से सुनना, मैंने इस आई पीस को इस तरह अरेंज किया हुआ है सो that इस आई पीस का जो फोकस है वो ऑब्जेक्टिव के फोकस के साथ ओवरलैप करेगा। ध्यान से देखना क्या हो रहा है, जो रेड एंड येलो कलर का जो फोकस है वो बराबर ऑब्जेक्टिव के फोकस के ऊपर आ रहा है, दोनों ओवरलैप कर रहे हैं। एंड इस फोकस को मैं क्या बोलूंगा, एफ ई, आई पीस का फोकस। I repeat, क्या हुआ भाई, क्या हुआ यहां पे, ऑब्जेक्टिव का फोकस एंड आई पीस का फोकस एक दूसरे के ऊपर आ गए, ओवरलैप कर रहे हैं, एक ही पॉइंट पे आ रहे हैं। इस तरह से दोनों लेंस को अरेंज किया हुआ है। कूल। एंड लेंस के राइट साइड में रहेगा सेकंड फोकस जिसको हम बोलेंगे एफ ई।
यहां तक कि अरेंजमेंट समझ में आ गई, किस तरह अरेंज किया समझ में आ गया। अब मून की जो इमेज है it will become the object for eyepiece, ये हमने ऑलरेडी करा हुआ है। वापस एक बार, मून का जो इमेज है वो क्या बन जाएगा, object बन जाएगा for the eyepiece lens. तो बनाते हैं इसकी इमेज। देखो, first ray of light parallel to principal axis, after refraction it will pass through focus like this, correct है। Second ray of light passing through the optical centre will pass without change in its direction like this. And यहां से हम देख रहे हैं ये मेरी आंख है। अब मुझे एक बात बताओ, ये दोनों रेस ऑलमोस्ट पैरेलल लग रही है एक दूसरे के। इन दोनों रेस को अगर मैं पीछे की तरफ एक्सटेंड करूं तो ये दोनों रेज इंफिनिटी पे इंटरसेक्ट होते हुए दिखेंगे। Both these rays they will intersect at infinity and एक बहुत बड़ा वर्चुअल इमेज बनेगा एट इंफिनिटी। समझ रहे हो मेरी बात? Image will be formed at infinity because दोनों रेज ऑलमोस्ट पैरेलल हैं। एंड वो इमेज कैसी होगी? It will be a virtual and a highly highly magnified image. समझा? जो छोटा सा पॉइंट दिख रहा था प्लैनेट का, स्टार का, वो पॉइंट बड़ा होके दिखेगा, इतना बड़ा दिखेगा। समझ रहे हो? पक्का? इमेज कहां बनती है? इंफिनिटी पे बनती है। कैसी होती है? वर्चुअल होती है एंड हाईली मैग्नीफाइड होती है। कूल। चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। ऐसे फिंगर रखो सामने और उसको ऐसा ऐसा हिलाओ, क्या दिख रहा है? दो दो फिंगर दिख रही हैं, बीच में ब्लर दिख रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? इसके पीछे भी एक रीजन है, इसका भी जवाब हमारे पास है। सुनो, मान लो कि ये मेरी आंख है और आंख के सामने रखा है एक object, एक बनाना रखा हुआ है। बनाना से आने वाली जो लाइट है वो कॉर्निया से, लेंस से बेंड होते हुए, रिफ्रैक्ट होते हुए जाएगी एंड रेटिना के ऊपर एक फोकस्ड इमेज बनती है, करेक्ट है। रेटिना किस चीज का बना हुआ है? फोटो सेंसिटिव सेल्स होते हैं, rods and cones, rods and cones हमने पढ़ा है। जब लाइट इनके ऊपर पड़ती है, सेल्स के ऊपर पड़ती है, सेल्स एक्साइट हो जाते हैं। क्या होते हैं? एक्साइट हो जाते हैं एंड एक सिग्नल प्रोड्यूस करते हैं। वो सिग्नल इंपल्स ऑप्टिक नर्व से होते हुए जाता है तुम्हारे ब्रेन में एंड ब्रेन में वो प्रोसेस होगा एंड हमें एक इमेज दिखाई देती है, object का इमेज दिखता है, करेक्ट। ये पूरा स्टोरी हमने पढ़ा हुआ है। अब मुझे एक बात बताओ, जब तक object मेरे सामने है तब तक वो मुझे दिखेगा, सिंपल है ना। The image will be on the retina as long as the object is in front of us. जब तक सामने है तब तक मुझे वो दिख रहा है।
जैसे ही मैंने object को हटा दिया तो उसकी इमेज चली जाएगी, मुझे वो object नहीं दिखेगा। सिंपल है ना। The image will disappear as soon as the object is taken away. लेकिन इमेज का डिसअपियर होने का जो प्रोसेस है वो एकदम इंस्टेंटली नहीं होता है, एक टाइम लैग आ जाता है उसमें। ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं। इमेज का डिसअपियर होने का प्रोसेस एकदम इंस्टेंटली नहीं होता है। नहीं समझा? समझेगा, बताता हूं, सुनो। मुझे बताओ, रेटिना पे दो टाइप के सेल्स थे, रॉड्स एंड कोन्स। वो जो लंबे लंबे ग्रीन कलर के दिख रहे हैं वो क्या है? रॉड्स हैं। एंड जो छोटे छोटे ऐसे कोन शेप के रेड कलर के हैं वो क्या है? कोन्स हैं। अब ध्यान से सुनना, जब मैंने एक object सामने रखा है एंड इस object से आने वाली लाइट इन सेल्स पे पड़ती है, सेल्स क्या हो जाते हैं? एक्साइट हो जाते हैं। फिर वो सिग्नल ब्रेन तक जाता है एंड हमें इमेज दिखता है। अब मान लो कि मैंने object हटा दिया, फिर भी ये सेल्स थोड़े टाइम तक एक्साइटेड रह जाते हैं। ये पॉइंट बहुत ध्यान से सुनना, वापस सुनो। Object मैंने हटा दिया, फिर भी ये सेल्स थोड़े टाइम तक एक्साइटेड रह जाते हैं, मतलब रेटिना के ऊपर इमेज रह जाएगी फॉर सम टाइम। समझ रहे हो? तो हम क्या बोलेंगे? The image will remain imprinted on our retina. वो जो object की इमेज है वो हमारे रेटिना पर थोड़े टाइम के लिए रह जाती है। कितने टाइम के लिए? It will be imprinted on our retina for one sixteenth of a second. कितना time? One sixteenth of a second, even after the object is removed. समझ रहे हो? तो उस object का जो इमेज है, जो सेंसेशन है, वो हमारे रेटिना पर रह जाता है। The sensation of the object on the retina persist for a while. Persist मतलब क्या? रह जाता है। एंड इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? Persistence of vision. तो जब हम ऐसे ऐसे फिंगर को मूव कर रहे हैं तो वो जो ब्लर दिख रहा है वो क्या है? वो फिंगर की इमेज आपके रेटिना पर थोड़े टाइम तक रह गई है। इसको क्या बोलते हैं? Persistence of vision. तो इसको हम यूज कहां कर सकते हैं, इसका एप्लीकेशन क्या है, ध्यान से सुनना। जो मूवी हम देखते हैं, जो वीडियो हम देखते हैं, प्रोग्राम देखते हैं, वो वीडियो एक्चुअली क्या है? Video is actually a number of separate still pictures in a proper sequence. Simple example देखो, बाजू में घोड़ा दौड़ रहा है, वो घोड़ा एक्चुअली में नहीं दौड़ रहा है, अलग-अलग इमेजेस हैं, दिख रही हैं। वो सारी इमेजेस अगर मैं एक के बाद एक सीक्वेंस में फटाफट प्ले करूं तो मुझे क्या लगेगा कि वो घोड़ा दौड़ रहा है। समझ रहे हो? तो जो बड़े-बड़े मूवी कैमरास होते हैं, ये मूवी कैमरा है, ये मूवी कैमरा का क्या करता है? It captures still pictures. Still pictures are taken at the rate of 24 images और मोर पर सेकेंड। मतलब ये कैमरा एक सेकेंड में 24 इमेजेस कैप्चर करता है।
समझ रहे हो? एंड जब हम उस वीडियो को प्ले करते हैं तो वो सारे इमेजेस एक के बाद एक सीक्वेंस में फटाफट प्ले होते हैं एंड हमें क्या लगता है कि वो एनिमल, वो ह्यूमन, वो ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है। सिंपल एग्जांपल देता हूं, ये जो वीडियो मैं शूट कर रहा हूं, this video is shot at 30 FPS, 30 frames per second. FPS मतलब क्या? फ्रेम्स पर सेकेंड। एक सेकेंड में 30 अलग-अलग इमेजेस प्ले हो रही हैं, समझ रहे हो? आपको और थोड़ा अगर खुजली है तो आपका मोबाइल फोन लो, उसके कैमरा सेटिंग्स में जाओ, वीडियो सेटिंग्स में जाओ एंड वहां पे एफपीएस वैल्यू देखो, 24 एफपीएस होता है, 30 एफपीएस होता है, 60 एफपीएस होता है। एफपीएस का मतलब क्या है? Frames per second, images per second कितनी प्ले हो रही है। तो यहां होता है हमारा चैप्टर समाप्त। आई होप सारे कंसेप्ट्स क्लियर हैं एंड आपको मजा भी आया है उनको समझने के लिए। अगर आपको वीडियो सच में अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और जो बेल आइकन है, जो घंटा है, वो अच्छे से बजा के चले जाना। And as usual thank you very much for watching.